सो, इस टॉपिक के अंदर हम पिछले टॉपिक से लिंक करेंगे। उसमें हमने डोर्स और विंडोज़ की प्लेसेस इंश्योर की थी कि कहाँ लगने हैं। इस टॉपिक के अंदर हम क्विकली लगाएंगे। जैसे कि प्रीवियस टॉपिक में थोड़ा सा हमने उसको चेंज किया था फाइव मरला प्लान से, यहाँ पे भी हम इस तरह की चेंजिंग करेंगे कि आई ट्राई कि मैं हाउ डोर्स ख़ुद न बनाऊँ। डोर बनाने का मेथड आपने देखा था, जिस तरह हमने बताया था कि जितनी आपने डोर के एक्स एक्सिस छोड़ा है उतनी आप एक हाइट की लाइन लगाते थे, फिर उसको टू इंच की आप एक ऑफसेट देते थे, फिर वो एक रेक्टेंगल लगाते थे, आप एक सॉरी आर्क लगाते थे। तो ये एक मेथड था जो आपने पहले ख़ुद से आ, सीखा है, आप रेफ़र बैक कर सकते हैं उस लेक्चर में। लेकिन यहाँ पे हम आ, बने बनाए ट्राई करेंगे, जो ब्लॉक्स हमारे पास बने हैं उसी ब्लॉक को डायरेक्टली हमारे सामने ब्लॉक मौजूद होगी। ब्लॉक का कॉन्सेप्ट भी आपको पता है, आपने बना भी चुके हैं, और डायरेक्टली एज अ ब्लॉक हम जो है वो डोर्स को इंश्योर करेंगे। अब उसमें डेफिनेटली मिरर रोटेट की कमांड तो लगती रहेगी। बाज़ औक़ात आपने उसी दरवाजे को रोटेट करना होता है तो उसको रोटेट करना होगा, मिरर करना होता है बाज़ औक़ात आपने टोटली स्लाइटली चेंज करना होता है, वो भी आपने कमांड सीखी हुई है, तो वो हम क्विकली करेंगे। तो हम ब्लॉक्स बना हुआ ब्लॉक जो है वो डायरेक्ट प्लेस करेंगे डोर्स के कॉन्टेक्स्ट में। विंडो में हम डायरेक्टली जो है वो सेम मैनर में एक रेक्टेंगल ड्रा कर लेंगे और वही मिडल लाइन लगा के वन इंच वन इंच करके दरमियान वाली को डिलीट करेंगे तो हमारी विंडोज़ जो है वो इंश्योर हो जाएंगी। कोशिश करेंगे दोनों को, डोर्स की सेपरेट लेयर, विंडोज़ की सेपरेट लेयर, ताकि हमारा जो है वो काम आसान भी हो और आगे अगर हम वर्क करें। सो, इस सारे प्रोसेस में जो चीज़ मैं आपसे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ और जिसकी वजह से इस इस project को करने की जो आ, मतलब मेन वजह थी, वन ऑफ द रीज़न वो ये भी थी कि आपकी प्रैक्टिस से हम इंश्योर करें। आप एक अच्छा यानी एक किस्म का आपने एक प्लान एंड कर लिया है, आल्दो थ्री डी के हमने बहुत डेप्थ में नहीं गए, लेकिन फिर भी आ, एक मतलब हमने उसके लाइटर व्यू में थ्री डी भी कर लिया है, कैड थ्री डी भी कर लिया है। अब एक नया प्लान है, तो अब इसमें आपने वो एक्सपर्टीज़ सारी यूटिलाइज़ करनी है जो आपने उस प्लान में गेन की हैं, उस प्लान में गेन किए हैं, या आपने फर्दर कोई tutorials देखे हैं, या आपने कोई गूगल यूज़ किया है, या आपने किसी किसी दोस्त ने आपको गाइड किया है। तो ये अब जो है वो आपका एक टेस्टिंग किस्म का project भी होगा जिसमें डिपेंड करेगा कि आपकी कितनी जो है वो इसके अंदर एक्यूरेसी के साथ आप वर्क कर रहे हैं। सो बढ़ते हैं हम अपनी ड्राइंग की तरफ, जहाँ पे हमने प्रीवियस टॉपिक को कंक्लूड किया था, ताकि हम उन प्लेसेस के अंदर जो है वो डोर्स और विंडोज़ को इंश्योर करें। तो ये हमारे पास हमारा प्लान जिसमें हम वर्क करते आ रहे हैं। हमने प्रीवियस टॉपिक में स्पेसेस इंश्योर कर ली थी, तो अभी हम क्विकली जो है वो डोर्स और विंडोज़ को इंश्योर कर लेते हैं, उनकी प्लेसमेंट लगा लेते हैं, प्लेसेस हमारे पास मौजूद हैं। सो इसके लिए जो है हम लेयर जो है वो लेयर्स में काम करेंगे ताकि आसानी हो हमारे लिए। सो यहाँ पे हम एक डोर्स की लेयर्स क्रिएट कर लेते हैं और डोर्स की लेयर को जो है कोई भी हम यूनिक कलर दे देते हैं ताकि हमारे लिए, और इसको करंट लेयर भी बना लेते हैं ताकि हम इसी में वर्क करें। अब डोर्स की लेयर में काम भी स्टार्ट हो रहा है। हमारे पास दो ऑप्शन मौजूद हैं। एक ये है कि यहाँ पे जो है हम ख़ुद से कोई दरवाज़ा जो है वो बनाएं और आपको मेथड पहले बताया हुआ है, आप वापस रेफ़र बैक कर सकते हैं उन टॉपिक्स में। तो इस वजह से दूसरा कॉन्सेप्ट हमारे पास हमें आइडिया है, that was to create a block. बने बनाए ब्लॉक्स भी आपको मिल सकते हैं, आपको बहुत सारी साइट्स भी बताई हुई हैं जहाँ से आपको मिल सकते हैं। मेरे पास भी जो है वो कैड फाइल में ब्लॉक्स मौजूद हैं। ये दो देख लें आप, अंदाज़ा लगाएं, दो जो है वो डोर्स हैं। अब ये डोर आपने एक चीज़ और भी नोट करनी है कि हमने चुगाट बनाई थी, ये डिपेंड करता है आप पे, ज़रूरी नहीं है कि आपने वो एग्जैक्टली टू बाई टू इस ये वाली साइज़ से भी आप बना सकते हैं, बट अगर आप चाहते हैं, क्योंकि प्लान में जो है वो सिम्बॉलिक रिप्रेजेंटेशन हो रही होती है डोर की, या मैं कई दफ़ा इस बात को रिपीट कर चुका हूँ कि प्लान डज नॉट मीन कि यहाँ पे जो दरवाज़ा जिस तरह का आप दिखा रहे हैं, प्लान में जस्ट रिप्रेजेंटेशन होती है, क्योंकि प्लान क्या है, हम ऊपर से देख रहे हैं कि यहाँ पे डोर है। अब जब लगाने जाएंगे आप एक्चुअल डोर, उस दरवाज़े की जगह आपके पास प्लान में है, जगह तो आपने बता दी कि फॉर एग्जांपल इसकी एक्स एक्सिस कितना है। इसके बाद लगाते वक्त डेफिनेटली आप दरवाज़े को जिस तरह का लगाना चाहें, जिस मटेरियल टाइप का लगाना चाहें, डिपेंड करता है। सो ये हमारे पास जो है वो दो डोर्स हैं, तो यहाँ से एक, आ, हम इनको जो है वो कंट्रोल सी कर लेते हैं, कॉपी कर लेते हैं, और इनको जो है हम अपनी ड्राइंग में जाके कंट्रोल वी कर देते हैं और पेस्ट कर देते हैं। और इसको भी जो है हम यहाँ पे कोशिश करते हैं कि अपनी लेयर जिसमें हम काम कर रहे हैं डोर्स की, तो ये हमारे पास दरवाजे जो है वो आ चुके हैं। अब हम इनको वन बाय वन जो है वो प्लेसमेंट्स की तरफ डेफिनेटली जाएंगे। सबसे पहले हम इसको प्लेस कर लेते हैं। हमारे पास डबल पैनल दरवाज़ा मौजूद है, सो इसको हम यहाँ से C O copy, copy with base point करेंगे ताकि ओरिजिनल हमारा जो है वो, और आर्थो यहाँ से ऑफ करके यहाँ रख लेते हैं हम इसको। और एक अगर हमने, अब डिपेंड करता है कि ये जो आपका हमारा मेन डोर है इसको हम कैसा बनाना चाहते हैं। नॉर्मली अगर आप कभी देखें तो इसको यहाँ से इस तरह करके भी हमने लाइंस लगाई होती हैं जो कि शो कर रहा होता है कि ये आपका डोर है, डायगोनल यानी सब कहते हैं, ये पॉइंट इधर से मिला दें और ये पॉइंट इधर से। और अगर आप चाहें तो आप ये वाला डोर भी अगेन, अगर आपने ये वाला दरवाज़ा लगा दिया है या वो वाली लाइंस लगा दी हैं, ये प्लान है। जब आपने एक्चुअल लगाने जाना है तो जगह आपके पास मौजूद है, यू आर ऑनर, आप मालिक हैं, जिस तरह का डोर आप इंश्योर कराना चाहें करवा सकते हैं। चलें यहाँ से हम स्टार्ट कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल हम इसको जो है वो इंश्योर कर लेते हैं, और इसके लिए क्योंकि हमने इसका भी मिडल पॉइंट ढूंढना है तो फॉर द टाइम बीइंग जो है हम आ, एक लाइन लगा लेते हैं ताकि हमारे लिए आसानी हो जाए इसका मिडल पॉइंट ढूंढने में। बाद में we can even delete that one as well. So align, so हम कमांड लगाते हैं ए एल अलाइन, और इसको हम यहाँ से सिलेक्ट करते हैं, ये वाला कॉर्नर पकड़ते हैं और इस कॉर्नर को जो है वो वी नीड टू सी, इसके लिए भी हमें एक और लाइन भी हम लगा लेते हैं ताकि uh, हमारे लिए जो है वो कॉर्नर uh, पकड़ना जो है वो आसानी हो। विल टर्न आर्थो ऑन और इसको अभी हम बाद में इवन डिलीट भी कर सकते हैं। देर आर मैनी मेथड्स, आपको जिस मेथड से पर्पज़ ये है कि हमारे पास मिडल पॉइंट जो है वो हम ईजिली डिटेक्ट कर सकें। सो अलाइन ए एल एंटर, और इसको हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं और ये हमारे पास पॉइंट है तो ये हमारे पास सेंट्रलिटी है और ये हमारे पास पॉइंट है तो ये हमारे पास सेंट्रलिटी, जस्ट सेंट्रलिटी इंश्योर करने के लिए हमने ये वाली दो लाइंस लगा ली थी। और यहाँ पे हम एंटर करेंगे तो सेम, अब वो आपसे पूछ रहे हैं कि अलाइन करना चाहते हैं तो हम कहते हैं येस। तो आप नोट करें तो क्या हो गया हमारा जो है वो door has been aligned. So we can now delete ये जो हमने एक्स्ट्रा लाइंस खुद से लगाई हैं इसको भी डिलीट कर सकते हैं और इसको भी हम डिलीट कर सकते हैं जो हमने, तो ये जो है इस तरह हम अपना फर्स्ट हमने जो है वो डोर इंश्योर कर लिया है। अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और हम सेकंड डोर ये वाले मेन की तरफ आ जाते हैं। अब ये डिपेंड करता है, सपोज़ मैं चाहता हूँ कि जी आ, हम अगर इसको आर ओ रोटेट करके देख लेते हैं और आ, ये हमारा इस तरह है तो इस ये वाला कर लेते हैं और बाहर की तरफ अंदर की तरफ डिपेंड करता है। डोर की हमने कहा मेथड्स भी डिफरेंट हैं। सो सपोज़ ए एल अलाइन और इसको भी हम यहाँ से अलाइन करके ये वाला कॉर्नर जो है इधर मिला देते हैं और ये वाला इधर मिला देते हैं। इसको बाहर की तरफ या अंदर की तरफ, ये डिपेंड करता है आप किस तरह इसको ओपन करना चाहते हैं। ये हमारे पास आ, लग गया है। अब तकरीबन हमारे पास ये डबल पैनल तो ये थे। अब आ जाते हैं हम इस सिंगल की तरफ और इसको भी जो है हम C O copy with base point करके मुख्तलिफ़ जगहों पे आर्थो को यहाँ से हम फ़िलहाल ऑफ़ करके एक यहाँ रख देते हैं, एक यहाँ रख देते हैं, यहाँ पे हमने लगाने हैं तो इधर रख लेते हैं, एक इधर भी लगाना है तो यहाँ पे भी रख लेते हैं, एक इधर अंदर लगाना है। और अब हम आ जाते हैं सपोज़ इसकी तरफ। अब आप नोट करें तो जो हमने पहले भी जिस तरह डिस्कशन की थी कि ये जो हमारी साइड होती है, ये इसको हम यहाँ से फिलहाल, ये जो साइड है दिस वन, जो हमारी पैनलिंग है वो हमेशा वॉल की साइड पे होती है। तो इट मीन्स अब इस दरवाजे ने जो खड़े होना है तो इसका जो ये पोर्शन है ये होगा इसका इस तरफ और ये उसका पैनल जो है वो इस तरह ओपन होगा। सो अब मिरर और रोटेट दो कमांड्स को जो है हम मेनली इस्तेमाल करते रहेंगे और हम इंश्योर करेंगे कि ये इस तरह करके जो है ये हमारा डोर लगना है। अगर हम आर्थो यहाँ से कर लें ऑन तो फिर एग्जैक्ट जो है ये आप नोट करें तो दिस इज़ हाउ ये वाला हमारा डोर जो है वो लगेगा यहाँ पे। So all we need to do is align की कमांड ए एल शॉर्ट की है, एक कॉर्नर पकड़ा उसको है जो है वो मिडल पॉइंट पे रखा हमने, इसी तरह सेकंड कॉर्नर पकड़ा और सेकंड मिडल पॉइंट पे और यस, तो ये हमारे पास हमारा सेकंड डोर जो है दैट हैज़ बीन अलाइंड। अब आ जाते हैं हम इसकी तरफ। अब ये हमारा क्या है, इस साइड पे जो है डेफिनेटली इसका ये पैनलिंग आएगी क्योंकि दीवार इस साइड पे है। अब हमारे पास ऑप्शंस मौजूद हैं। सो अगर हम मिरर करके देख लेते हैं, एम आई की कमांड मिरर, तो मिरर का कॉन्सेप्ट भी आपने देखा हुआ है, तो ये आप देखें तो येस किया मैंने तो एग्जैक्टली जो है इसी तरह हम डोर लगाना चाह रहे हैं। So all we need to do is align की कमांड हम यहाँ से लगा कर और इसको एंटर कर लेते हैं। ये वाला पोर्शन जो है एक्सटीरियर वो इस मिडल पॉइंट पे और ये वाला जो कॉर्नर है वो इस मिडल पॉइंट पे इसको एंटर किया और यस, तो ये हमारे पास ये वाला डोर इंश्योर हो गया। अब हम आ जाते हैं इस तरफ के डोर की तरफ। अब ये डोर जो है दरवाज़ा दीवार इस तरफ है तो ये वाला पैनल इस तरफ होना चाहिए। तो हमारे पास ऑप्शंस मौजूद हैं। आई गेस रोटेट से ही काम चल जाएगा, मिरर की ज़रूरत भी नहीं है। सो आर ओ शॉर्ट की है रोटेट की, किसी भी कॉर्नर से पकड़ के इसको हम रोटेट करते हैं इस तरह, और इसका आर्थो हमारे पास ऑलरेडी ऑन है। ये ऐसे ये ये हमारे पास जो है वो क्योंकि ये दीवार इस तरफ है तो अब आपको आइडिया हो गया होगा अलाइन, और इसको हम एंटर करके all we need to do is बहुत आसान, और हमें ये कमांड जो है हमारे काफ़ी सारे काम आसान कर देती है। आ, किसी तरह का भी डोर हो आपने दो प्लेसेस के दरमियान इसको, तो ये हमारे पास ये वाला डोर अलाइन हो गया है। अब ये डोर जो है ये थोड़ा सा रिवर्स है, अभी जहाँ ये इस तरह पड़ा है तो अब क्या होना चाहिए, ये ये साइड जो है वो इसकी इधर आएगी। सो वापस हम इसको करने के लिए जो है वो रोटेट करके पहले देख लेते हैं एंड विल सी के क्या हमारा रोटेट से जो है वो पर्पज़ अगर सर्व हो रहा है तो ठीक है, नहीं हो रहा तो फिर वी नीड टू सी। नहीं, अगर हम इसको मिरर करके पहले फिर देख लेते हैं एंड then will see के हमारा जो है वो ये ऐसा नहीं है और इस तरह जो है ये हमारा डोर जो है वो लगेगा। सो अलाइन की कमांड हमारे पास मौजूद है, एग्जैक्टली सेम इसका ये वाला पोर्शन और इसका जो है वो ये वाला पोर्शन जो है हम यहाँ पे यूज़ करेंगे और ये हम जो है इसको कर लेते हैं यस। यस ज़रूर करना है, अगर आपने यस प्रेस ना किया एंड पे तो definitely it may create certain problem, issues हो सकते हैं आपके साथ। अब ये वाला हमारे पास ऑप्शन मौजूद है। अब इसमें क्या है कि ये अगर हम यहाँ पे C O copy with base point करके मैं आर्थो ऑफ करके नीचे लेकर आता हूँ इसे, तो ये ऑलरेडी एग्जैक्टली सेम प्लेस्ड है, हमने ऐसे ही लगाना है पेशियो का जो है वो। तो अलाइन की कमांड जो है हम लगाते हैं यहाँ पे और ए एल एंटर, और इसको हम मिलाएंगे this one and this one to this one और एंटर करते हैं। यस, ये डोर हमारे पास लग चुका है। अब हम लास्ट डोर्स की तरफ मूव कर रहे हैं। अब हम चेक करते जाएंगे कि क्या आप ये जो दरवाज़ा लगाना है, ऐसा डोर हमने अगर कहीं ऑलरेडी लगाया हुआ है तो हम उसको पिक कर लेते हैं। ये देख लें, अगर आप ये डोर भी ऐसे ही है जैसे कि ये वाला है तो इसको हम यहाँ से सी ओ, अब ज़रूरी नहीं कि हम हर दफ़ा जो है वो रोटेट करते रहें और मिरर, तो हमारे पास ये ऑलरेडी मौजूद है, यहीं पे हम इसकी अलाइन की कमांड की ऑप्शन को यूटिलाइज़ कर लेते हैं और इसको हम इस प्लेस पे रख लेते हैं और इसको जो है हम इस प्लेस पे कर रख लेते हैं और यस, तो ये हमारे पास ये वाला डोर इंश्योर हो गया है। सो आई गेस लास्ट जो है हम मूव कर रहे हैं डोर की तरफ और दैट इज़ दिस वन। ये भी हम चेक कर लेते हैं कि हमारे पास कोई ऐसा डोर अगर मौजूद है ऑलरेडी जिसका, तो ये वाले हमारे पास ऑलरेडी एक डोर है जिसका पैनल जो है वो ऊपर की साइड पे है, तो सी ओ करके कॉपी विद बेस पॉइंट, तो इस तरह करके हम जो है वो अपने डोर्स को जो है वो इंश्योर करेंगे। अब हम मूव करते हैं टूवर्ड्स जो है इसके बाद विंडोज़। विंडोज़ को भी हम क्विक वे में प्लेस करेंगे और ये वाला कॉर्नर जो है वो इधर आ जाए। तो दिस इज़ हाउ नॉर्मली जो है वो हम शो करते हैं प्लान के अंदर डोर्स को। अब जो एक्स्ट्रा हैं अगर हम उनको डिलीट भी करना चाहें तो क्योंकि हमारे पास बेस मेन तो पड़े ही हैं तो उनको हम डिलीट भी कर सकते हैं। सो, हमारे पास जो है हमने तकरीबन इंश्योर कर लिए हैं दरवाज़े। अब दरवाज़ों के बाद आ, हम आ जाते हैं टूवर्ड्स जो है वो विंडोज़। तो एल ए हम जो है वो लेयर की कमांड लगा लेते हैं और यहाँ पे हम लेयर की कमांड में विंडोज़ को क्रिएट कर लेते हैं और डब्ल्यू भी हम बड़ा कर लेते हैं और इसको जो है हम आ, कलर कर देते हैं से ब्लू ताकि ज़रा रिप्रेजेंटेबल, और इसको हम यहाँ से कर लेते हैं करंट लेयर। विंडो का ऑप्शन स्टार्ट हो गई है, यहाँ से लगाना स्टार्ट करते हैं। सो आर ई सी रेक्टेंगल और ये हमने लगा ली। मैं पहले सबसे पहले रेक्टेंगल्स इंश्योर कर लेता हूँ। स्पेस का बटन आप प्रेस करें तो आप दोबारा वही कमांड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। सो ये ऑप्शन है हमारे पास, ये ऑप्शन विंडो की थी। अगर अब यहाँ पे यहाँ पे अब डिबेट है कि ड्रेस का एरिया है, आप चाहें तो विंडो दें चाहें ना दें, तो ये ज़रूरी नहीं है कि अगर मैंने यहाँ पे विंडो इंश्योर की है तो आपने भी करनी है। ये डिपेंड्स करता है क्लाइंट रिक्वायरमेंट पे भी डिपेंड करता है, स्टैंडर्ड्स पे भी डिपेंड करता है। आप ना दें चाहें तो उसको दोबारा आप यहाँ से जोड़ दें। और आप समझते हैं अगर this is a private room, but आजकल ऐसे ग्लासेस आपके पास मौजूद हैं जो आप अपने प्राइवेट रूम्स में इंश्योर कर सकते हैं और वो आपकी प्राइवेसी को भी प्रोटेक्ट करते हैं। और ये हमारे पास जो है वो एक ये वाली विंडो हम दोबारा रेक्टेंगल और ये हम यहाँ से इंश्योर कर लेते हैं। और ये हमारे पास स्पेस का बटन प्रेस करके ये हमारे पास एक और ऑप्शन है और ये हम इंश्योर कर लेते हैं। ये हमारे पास एक और विंडो थी, इधर से इंश्योर कर लेते हैं। इसी तरह ये हमारे पास I guess last but not least this one and this one as well. ये हमारे पास पैशियो की जो हम ग्लास की यहाँ पे जो है वो इंश्योर करेंगे। और ये वाला एरिया जो है ये डिपेंड करता है, अगर तो आपने कर्टन टाइप कुछ देना है तो ये आप इस तरह के सिंबल से इंश्योर कर सकते हैं। नॉर्मली यहाँ पे दरवाज़ा नहीं होता कभी भी। और ये डोर हमने ऑलरेडी इंश्योर किया है। अब हम विंडोज़ को जो है वो क्विक वे में यहाँ पे इन सब को जो है वो एक्सप्लोड कर लेते हैं, क्योंकि हमने इसके अंदर जो है वो प्लान के अंदर रिप्रेजेंट जब करते हैं विंडोज़ को तो थोड़ा सा उसका वेट डिफरेंट होता है, ऑलरेडी भी हमने देख चुके हैं। सो ये हमारे पास विंडोज़ थी तकरीबन, सो इनको हम एक्स एंटर कर दिया, हमने तोड़ दिया है, ब्रेक कर दिया है।
अब now all we need to do is O enter, और नहीं बल्कि ओ एंटर से पहले हम इन सब की मिडल लाइंस जो है वो लगा लेते हैं ताकि ये मिडल लाइन हो गई। इसी तरह हम स्पेस का बटन प्रेस करके ये वाली मिडल लाइन लगा लेते हैं। इसी तरह हम स्पेस का बटन जो है वो प्रेस करके ये वाली लाइन इंश्योर कर लेते हैं। इसी तरह ये मैं कमांड को दोबारा एग्जीक्यूट करता जा रहा हूँ। This is how normally we show windows in in a plan. और इसी तरह हम जो है वो इसको भी लगा लेते हैं। और इसी तरह हम इधर अगर आ जाएं तो we can even ensure this window and this one as well. So ये हमने जो है वो सेंट्रल लाइंस लगा ली हैं। अब हमने करना क्या है, even last one this one, अब हमने वन इंच का जो है वो ऑफसेट देना है ऑन ईच साइड। तो हम ओ एंटर और वन इंच जो है वो सबसे पहले हम इसको दे लेते हैं और फिर हम आ जाते हैं हम इसको दे लेते हैं। टाइम हम सेव कर रहे हैं ताकि हम सेंट्रल लाइन बाद में डिलीट कर लेंगे। हम इसको दे लेते हैं और इसको जो है हम फिर इसका इंश्योर कर लेते हैं सेम वे में। और नीचे आ जाते हैं हम तो आ, ये हमारे पास ऑप्शन है, हम इसको कर आ, कर लेते हैं this one and yes this one as well, ये भी हमारे पास है। और अब हम नीचे आ जाते हैं तो ये हमारे पास जो है वो पाउडर रूम की जो विंडो थी उसको भी सेम। और अब I guess we are left with drawing room window and this one as well. तो ये हमने जो है वो इंश्योर कर ली हैं कि हमारे पास स्पेसेस जो है वो, तो अब हमने all we need to do is इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। इसी तरह हम इसको हमने इसकी अभी नहीं लगाई, हम तो यानी दोबारा लगा लेते हैं और सेंट्रल लाइंस हम डिलीट कर देंगे। ये हमने ऑलरेडी भी एक तरीका देखा हुआ है विंडोज़ का नॉर्मली प्लान्स के अंदर शो करने के। There are other methods as well but most of the time ये तरीकाकार जो है हमने this is how we normally show windows in in a house plan. और ये हमारे पास जो है वो this one as well. So इसको हम डिलीट कर देते हैं। और तो ये हमारे पास विंडोज़ तकरीबन और ये हमारे पास शो हो चुकी हैं। लास्ट जो है हमारे पास ऑप्शन ये वाली थी जो कि हमारे पैशियो की थी, तो इसको भी हम वन इंच के ऊपर जो है वो रख कर इस side and on this side as well and will delete this one. So I guess we are done with windows हमारे पास लग चुकी हैं तकरीबन, आप नोट कर लें। डोर्स की प्लेसमेंट हमारे पास हो चुकी है। सो आई होप को प्लान अब थोड़ा सा जो है वो रीजनेबल हमारा रिप्रेजेंटेबल नज़र आ रहा है। अब हमने texting, dimension, we can even add fixtures हमने ऑलरेडी ऐड किए हैं जो कि अब मैं नहीं करूँगा, वो ऑलरेडी आपके पास मौजूद भी हैं, आप डिफरेंट साइट से उठा सकते हैं, उनको सिंपली आप प्लेस कर सकते हैं। जितना अट्रैक्टिव आप बनाना चाहें आप इस प्लान को जो है वो बना सकते हैं। सो इस टॉपिक के अंदर हमने जो है वो डोर्स और विंडोज़ को प्लेस किया है इन अ वेरी क्विक मैनर। बहुत सारी डोर्स और विंडोज़ थी, ब्लॉक एक तो हमने उठाए हैं डोर्स के और दूसरा हमने उनकी प्लेसमेंट अलाइन, एक ही कमांड है मेनली रोटेट, मिरर, अलाइन, तीन कमांड ही यूज़ होती हैं टोटली। डोर एक बनाने के बाद आपने उसी को रिप्लेस करते रहना है, लगाते रहना है। And then definitely we have use विंडोज़ के ऊपर भी हमने रेक्टेंगल लगाई, ब्लॉक एक्सप्लोड करके सेंट्रल लाइन और वन इंच का दोनों तरफ ऑफसेट दे के सेंट्रल लाइन डिलीट कर दी। सो अब मेरे ख्याल में आपकी भी जब आप थोड़ा सा मेरी आवाज़ भी मैंने अपनी पेस तेज़ की है, उधर भी तेज़ की है, पर्पज़ ये है कि आपकी क्योंकि एक अच्छी लेवल पे जो है वो अब ट्रेनिंग हो चुकी है, आप डेफिनेटली एक्सेल कर सकते हैं। सो नेक्स्ट टॉपिक्स में हम देखते हैं कि आगे इस प्लान के साथ हमने फर्दर जो है वो कौन सा काम करना है।